हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति और स्वागत है आपके अपने किचन pratyanshkitchen में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे काले तिल से लड्डू और इसके फ़ायदे बहुत सारे होते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए हम इस काले तिल के लड्डू को बना लेते हैं। ऐसे ही मैंने पहले काले तिल के लड्डू बनाए हैं जिसमें मैंने सोंठ डाल के बनाया है, वो भी काफ़ी टेस्टी था फ्रेंड्स। तो आप उसे भी ट्राई कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हमने कढ़ाई को रख दिया, उसमें डाल दिया है ढाई सौ ग्राम काला तिल जिसको मैंने धो के सुखा लिया है। उसके बाद से मैं यहाँ पे डाल के और इसे भून लूँगी। इसे भूनने में आपको कम से कम तीन से चार मिनट लगेंगे और ये फटाफट भून के तैयार हो जाते हैं। जब ये भुनेंगे तो इसमें से चिट-चिट की आवाज़ आती है, तो समझ लीजिएगा कि जो आपके तिल हैं वो अच्छे से भून चुके हैं। और हाथों से ऐसे मैश करेंगे तो ईजिली मैश हो जाते हैं, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है जब मैश करेंगे तो। तो मैं आपको बता रही हूँ कि आप कैसे पहचानेंगे। तो वो मैंने कच्चा तिल लिया है जिसको मैंने नहीं भुना है और ये मैंने देखिए ये तिल जो है वो अच्छे से फूल चुकी है और वो तिल फूली नहीं है और ये तिल थोड़ा डार्क दिख रहा होगा आपको और वो थोड़ा लाइट में दिख रहा होगा। यही पहचान है इसकी, जो तिल आप भूनेंगे तो अच्छे से फूल जाएँगे। तो ये देखिए जो हमारे तिल अच्छे से फूल चुके हैं, तो एक बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम इसकी चाशनी बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने 200 ग्राम गुड़ लिया है और यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून पानी डाला है, उसमें मैंने 200 ग्राम गुड़ डाल दिया है। 250 ग्राम के लिए मैंने 200 ग्राम गुड़ डाला है, आप 250 ग्राम तक डाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने गुड़ को मेल्ट करना स्टार्ट कर दिया है। हमें इसकी एक तार की चाशनी बनानी है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, गुड़ को मेल्ट होने होने में कम से कम तीन से चार मिनट लगेंगे। अगर छोटे-छोटे आप टुकड़े किए रहेंगे तो जल्दी से हो जाएगा, बड़े बड़े टुकड़े रहेंगे तो थोड़ा सा टाइम लगेगा आप। सो फ्रेंड्स, जो हमारा गुड़ है बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो चुका है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल अच्छे से ये घुल चुका है। तो हम इसमें एक उबाल लाएँगे, यानी कि थोड़ा सा ये बबल जैसा बनेगा, देख सकते हैं आप। तो इसे हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे ध्यान से आप चेक करें, देखें कि उंगलियाँ ना जले। पहले देखिए यहाँ पे एक तार की जो चाशनी है बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और उसके बाद से जो हमने तिल भून के रखे हैं उसे इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हमने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दी है और जो तिल हमने लिए थे इसमें डाल दिए हैं और इसे फटाफट मैंने मिक्स किया है, देख सकते हैं आप। और ये तिल के लड्डू काफ़ी टेस्टी बनते हैं, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, ये काफ़ी फ़ायदेमंद भी होते हैं। पहले वीडियो में मैंने बताया है इस बारे में। ये काले तिल बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं फ्रेंड्स, बहुत सारे इसके गुण हैं। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया और अब मैंने इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया, एक प्लेट ले लिया है और पानी ले लिया है कप में। हाथों में पहले पानी को लगा लेंगे, उसके बाद से इसके छोटे-छोटे लड्डू बना लेंगे हम, देख सकते हैं आप। और बहुत ईजिली ये बन के तैयार हो जाते हैं। देखिए कुछ मिनटों में आप इसे बना के फटाफट तैयार कर सकते हैं। जब लड्डू नहीं बन रहे हैं तो हाथों में पहले पानी लगाएं, उसके बाद से बांधेंगे तो ईजिली बंध जाते हैं। घी का यूज़ ना करें, पानी को हाथों में लगा लें, उसके बाद से ही लड्डू का बनाना स्टार्ट करें। और देखिए मैं बार-बार पानी हाथों में लगा के और जब भी लड्डू बनाने जा रही हूँ तो हाथों में पानी लगा के उसके बाद से एक गोल गोल हमारे लड्डू बन के बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, देख सकते हैं फ्रेंड्स। आप तो वीडियो मेरी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स, और ऐसे ही मेरे अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए बेल आइकन को ऑल सेलेक्ट करके प्रेस करिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। So thank you for watching this video.